हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस channel R K civil services study point में। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम काफ़ी महत्वपूर्ण और अहम जानकारी आपके लिए लेकर आए हैं एल टी ग्रेड, एस एस टी और हिंदी की ज्वाइनिंग के संबंध में। आज 9 मार्च है, 9 मार्च की ये update है। और साथ ही जैसा कि आपको कल ही अवगत करा दिया गया था कि जो है विक्की खान जी, अनिल उपाध्याय सर Lucknow गए हैं और कल से ही इन्होंने अपना Lucknow मिशन वाला कार्य प्रारंभ कर दिया था। कल आपके लिए एक वीडियो अपलोड कर भी दिया था, उसमें सारी बातें आपको बताई गई थी कि जल्द ही पोर्टल खुलने के आसार बन रहे हैं। तो देखते हैं, वैसे उम्मीद है कि ज्वाइनिंग हो सकती है। और जो है इस संबंध में उन्होंने आज उप मुख्यमंत्री जी से मुलाकात, उप मुख्यमंत्री जी को ज्ञापन सौंपा है और ज्ञापन के लिए जो प्रार्थना पत्र लिखा गया है मैं उसकी तस्वीर आपको दिखा देती हूँ। देखिए, उन्होंने लिखा है, सेवा में उप मुख्यमंत्री महोदय, दिनांक आप देख सकते हैं 9 मार्च 2021, उत्तर प्रदेश शासन tgt pgt प्रधानाचार्य विज्ञापन 2020 का संशोधन विज्ञाप संशोधित विज्ञापन 2021 जारी करने के संबंध में। तो ये तो tgt pgt के नए विज्ञापन के संबंध में पूरी एप्लीकेशन है, इसको जो है पूरा लिखा गया, आप लोग इसको पूरा पढ़ सकते हैं। और प्रार्थी लिखा है विक्की खान, अनिल उपाध्याय। तो इन लोगों ने अनुरोध किया है कि इस प्रकरण को संज्ञान में लें तथा संशोधित विज्ञापन अतिशीघ्र जारी करने की महान कृपा करें। तो इसमें लिखा, ये भी लिखा है कि 4 माह बीत जाने के बाद भी संशोधित विज्ञापन जारी नहीं किया गया है। तो इस संदर्भ में लोग जो है प्रतियोगी छात्र आंदोलनरत भी हैं। तो इस इन सारी बातों से वाकिफ़ कराया गया है। साथ ही मतलब बहुत जल्दी से अतिशीघ्र विज्ञापन जारी करने का भी अनुरोध किया गया है। ये तो पूरी एप्लीकेशन हो गई, हम बाकी देख लेते हैं। इसमें देखिए आप एल टी ग्रेड के संबंध में है ये। सेवा में उप मुख्यमंत्री महोदय, उत्तर प्रदेश शासन, सहायक अध्यापक जीआईसी के हिंदी व सामाजिक विज्ञान विषय के अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में महोदय सादर अवगत कराना है कि सहायक अध्यापक जीआईसी की जो परीक्षा लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा उत्तर प्रदेश द्वारा संपन्न कराई गई, 15 विषयों में से 13 विषयों के अभ्यर्थियों की नियुक्ति संपन्न हो चुकी है, किंतु किंतु 2 विषयों की हिंदी व सामाजिक विज्ञान की नियुक्ति में बहुत विलंब हो रहा है। इसी प्रकरण पर 25 फरवरी 2021 को प्रतियोगी मोर्चा के सदस्यों द्वारा आपको एक ज्ञापन सौंपा गया था, किंतु शिक्षा निदेशालय द्वारा इस संबंध में अब तक कोई कार्रवाई नहीं की गई है। आपसे निवेदन है कि पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने के पहले इन 2 विषयों की नियुक्ति संपन्न कराने की महान कृपा करें। सादर प्रार्थी विक्की खान, अनिल उपाध्याय।
तो ये है एल टी ग्रेड के संबंध में। तो आपको बताते चलें कि जो है एल टी ग्रेड के संबंध में एप्लीकेशन दी गई है और बाकी नए विज्ञापन के संबंध में तो दोनों के ही लिए ज्ञापन सौंप दिया गया आज उप मुख्यमंत्री जी को। तो इस संबंध में प्रयास तो विकी खान जी के लगातार जारी है कि पंचायत चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले नियुक्ति मिल जाए और विज्ञापन भी आ जाए। और साथ ही आपको बताते चलें ये कि 24 से 26 के बीच जारी होगी पंचायत चुनाव की अधिसूचना। तो ये डेट है और इस डेट से पहले अगर जल्दी से जल्दी अगर ये ज्वाइनिंग मिल जाती है तो बहुत अच्छी बात है, वरना बहुत लेट हो जाएगा और इंतज़ार करना पड़ेगा काफ़ी। तो सभी लोग अपने स्तर से भी प्रयास करते रहिए, जैसे ट्वीट करना है, मेल करना है या फिर कुछ अलग स्तर से प्रयास करना है तो वो आप सब करते रहिए। विकी खान जी को भी सपोर्ट करते रहिए। और प्रतियोगी मोर्चा की पूरी कोशिश है कि ज्वाइनिंग जो है जल्द से जल्द मिल जाए। और उन्होंने कल ही बताया था कि शासन भी इसके लिए कटिबद्ध है कि जल्दी से जल्दी जो है ज्वाइनिंग दी जाए। और शिक्षा निदेशालय की तरफ, शिक्षा निदेशालय में भी फ़ोन कराया गया था, तो उनकी कोशिश लगातार जारी है और जैसी कोई update निकल कर आती है तो बताएंगे आपको। और जो है tgt pgt के नए विज्ञापन भी अगर इलेक्शन से पहले आ जाता है तो बहुत अच्छा रहेगा। चलिए सभी के लिए ऑल द बेस्ट, सब कुछ अच्छा ही हो। और देखते हैं शाम तक की कुछ और भी update निकल कर आएगी तो आप तक ज़रूर साझा की जाएगी। अभी के वीडियो में बस इतना ही। Thank you, bye bye.